Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम स्टार्ट करेंगे morphology of flowering plant में androecium. Morphology of flowering plants के बहुत सारे टॉपिक्स कवर हो चुके हैं, जिसे आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। इस चैप्टर का अलग से प्लेलिस्ट बना है जिसमें आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। और अगर आपको मेरे नोट्स पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक androecium. अब फ्लावर के अंदर जो स्टेमेंस होते हैं वो सारे स्टेमेंस मिलके बनाते हैं androecium. अब हर एक stamen जो होता है फ्लावर का वो रिप्रेजेंट करता है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। जो androecium है वही है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक फ्लावर का। और इस जो stamen है, इस stamen में दो पार्ट्स होते हैं। एक तो पहला होता है स्टॉक या फिलामेंट और दूसरा होता है एंथर। तो डायग्राम में हम देखेंगे, डायग्राम से इजीली आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो stamen होता है वो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को रिप्रेजेंट करता है और इसके दो पार्ट्स होते हैं। पहला होता है फिलामेंट या स्टॉक या दूसरा होता है एंथर। अब हर एक जो एंथर है इस stamen में वो बाइलॉब्ड होता है। तो बाइलॉब्ड कैसा होता है ये भी आपको डायग्राम से इजीली पता चल जाएगा। और हर एक लॉब में क्या होता है कि टू चैम्बर्स होते हैं और पॉलन सैक प्रेजेंट होता है और इसी पॉलन सैक के अंदर पॉलन ग्रेन्स बनते हैं। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। अब हम देखेंगे कि किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर दिखता है और डायग्राम में कैसा दिखता है ये। तो चलिए देख लेते हैं डायग्राम। तो यहाँ पे ये दिख रहा है कि structure of stamen हमने बताया था पीछे, पीछे मैंने डिस्कस किया था कि जो stamen है इसमें दो पार्ट्स होते हैं। तो पहला पार्ट ये हो गया आपका एंथर और ये दूसरा पार्ट है फिलामेंट। ये एंथर बाइलॉब्ड है, हमें यहाँ पे ये दो स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो ये कैसा है, बाइलॉब्ड है। अब अगर इसको बीचों बीच कट किया जाए तो इसके अंदर कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखेगा। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये फिलामेंट है ग्रीन कलर का और ये तो एंथर ही है। ये एंथर के लॉब्स हैं जो यहाँ पे था, ये बाइलॉब, ये लॉब्स हैं इसके। और यहाँ पे हमें ये चार सर्कल स्ट्रक्चर दिख रहा है जो कि है पॉलन सैक। इस पॉलन सैक के अंदर बहुत सारे ब्लैक ब्लैक डॉट्स दिख रहे हैं जो कि पॉलन ग्रेन्स हैं। तो पॉलन ग्रेन्स कहाँ बनते हैं, पॉलन सैक के अंदर ही बनेंगे। तो ये स्ट्रक्चर आपको पूरी तरीके से याद रखना है और लेबलिंग के साथ याद रखना है। अब हम देखेंगे एक चीज़ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखना है कि कुछ stamen ऐसे होते हैं जिनके अंदर पॉलन ग्रेन्स नहीं बनते, वो विदाउट पॉलन ग्रेन्स होते हैं, स्टेराइल होते हैं। तो वैसे स्टेमेंस को कहा जाता है स्टेमिनोड्स और इसका एग्जाम्पल आपको याद रखना है जो कि है कैसिया। तो ये चीज़ें यहाँ पे याद रखनी है। अब हम देखेंगे कि Stamen जो होते हैं फ्लावर के अंदर वो क्या होते हैं कि या तो फ्लावर के अदर पार्ट से जुड़े होंगे, जैसे कि पेटल्स के साथ जुड़े हो सकते हैं, या आपस में भी जुड़े हुए हो सकते हैं। उस बेसिस पे अगर stamen की बात की जाए तो कितने टाइप्स के होते हैं वो हमें अभी डिस्कस करना है। तो stamen में दो चीज़ें देखने को मिलती हैं, एक तो एडहेसन और दूसरा होता है cohesion. अब ये एडहेशन क्या है और cohesion क्या है? तो एडहेशन का मतलब ये होता है कि जो stamen का फ्यूज़न है वो फ्लावर के दूसरे पार्ट्स के साथ है, यानी कि जो stamen है वो फ्लावर के दूसरे पार्ट्स के साथ जुड़ा हुआ होगा, उस कंडीशन को कहेंगे adhesion of stamen. और अगर जो stamen है वो आपस में ही जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ, तो वैसे कंडीशन को कहेंगे cohesion of stamen. तो ये दो चीज़ें हमें पढ़नी है और इनके अंदर कितने टाइप के stamen है ये हमें देखना है। तो पहले हम देखेंगे adhesion of stamen. तो इसमें दो टाइप के होते हैं, इपीपेटलस और इपीफाइलस। अब इपीपेटलस क्या है? तो इपीपेटलस नाम से ही पता चल रहा होगा, यहाँ पे पेटल आया है नेम के अंदर। तो इपीपेटलस में क्या होता है, जो स्टेमेन्स हैं वो पेटल्स के साथ जुड़े हुए होते हैं। अब जो stamen है वो फ्लावर में जो पेटल्स हैं उसके साथ ये यूनाइटेड होंगे, कनेक्टेड होंगे, जुड़े हुए होंगे। जैसे कि एग्जाम्पल ब्रिंजल, अगर आपने ब्रिंजल का फ्लावर देखा है तो उसमें इजीली दिख जाता है कि स्टेमेन्स जो है पेटल्स के साथ जुड़े हुए होते हैं, तो उस कंडीशन को कहेंगे कि वो इपीपेटलस हैं। अब नेक्स्ट देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्या है। तो नेक्स्ट है इपीफाइलस। इपीफाइलस में क्या होता है कि जो स्टेमेन्स है ना, ये पेरियंथ, जो फ्लावर का पेरियंथ होता है उससे कनेक्टेड रहते हैं, तो उन्हें कहा जाएगा इपीफाइलस stamen. जैसे कि लिली का फ्लावर, लिली के फ्लावर में जो stamen होते हैं वो पेरियंथ से जुड़े होते हैं, तो इस कंडीशन को कहेंगे कि वो इपीफाइलस stamen है। तो ये तो adhesion of stamen की बात हो गई। अब हम बात करेंगे cohesion of stamen. तो cohesion of stamen का मतलब मैंने पहले ही बताया था कि जो स्टेमेन्स हैं वो आपस में जुड़े हुए होंगे एक दूसरे से। उस बेसिस पे कितने टाइप के stamen हैं, तो थ्री टाइप्स के हैं। पहला है आपका मोनोएडेल्फस, दूसरा है डायएडेल्फस और तीसरा है पॉलीएडेल्फस। एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। मोनोएडेल्फस का मतलब क्या हुआ कि stamen in which all the filaments are fuse to form a single tube like structure. इस कंडीशन में क्या होता है कि जितने भी फिलामेंट्स हैं, stamen के जितने भी फिलामेंट्स हैं, वो सारे के सारे एक दूसरे के साथ फ्यूज होकर के एक सिंगल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाएंगे और इनका जो एंथर होता है ना वो फ्री रहता है, लेकिन फिलामेंट सारे जुड़े होंगे और सिंगल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाएंगे, लेकिन एंथर फ्री होंगे, तो इन्हें कहा जाएगा मोनोएडेल्फस स्टेमेन्स। अब इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, चाइना रोज। अगर आपने चाइना रोज का फ्लावर देखा होगा तो उसमें दिखता है इजीली कि जो फिलामेंट्स है वो सारे के सारे जुड़ करके क्या करते हैं, सिंगल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो एग्जाम्पल हो जाएगा चाइना रोज।
अब हम देखें कि डायएडेल्फस क्या होता है। तो डायएडेल्फस का मतलब ये हो गया कि जब फिलामेंट्स फ्यूज होकर के टू ग्रुप्स बना देते हैं तो वैसे कंडीशन को कहा जाएगा डाइएडेल्फस। जैसे कि पी का प्लांट होता है, जो मटर का फ्लावर अगर देखा जाए तो उसमें नाइन फिलामेंट्स होते हैं, जिसमें कि सॉरी उसमें टेन फिलामेंट्स होते हैं, जिसमें कि नाइन फिलामेंट्स एक साथ जुड़े हुए होते हैं और एक सेपरेट होता है। मटर के प्लांट में टोटल टेन फिलामेंट्स हैं, जिसमें ये नाइन जुड़े हुए हैं और एक यहाँ पे सेपरेट है। तो इस तरीके से यहाँ पे टू ग्रुप्स बना रहे हैं, तो इसे कहा जाएगा डाई एडेल्फस। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, डाई से आपको याद रखना है टू। नेक्स्ट आता है आपका पॉलीएडेल्फस। तो पॉलीएडेल्फस में क्या होता है कि जब फिलामेंट्स फ्यूज होकर के दो से ज़्यादा बंडल्स या ग्रुप्स बना देते हैं, उसे कहा जाएगा पॉलीएडेल्फस। तो याद रखना है कि दो से ज़्यादा बना रहे हैं यहाँ पे ग्रुप, तो उसे पॉलीएडेल्फस कहेंगे और एग्जाम्पल हो जाएगा आपका सिट्रस। नेक्स्ट एक चीज़ और यहाँ पे याद रखना है, जो कि एनसीईआरटी में सिर्फ इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है, लेकिन इसे बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, इसे भी यहाँ पे याद रखना है। Types of stamen, अभी अब होता क्या है कि फ्लावर के अंदर जो stamen का फिलामेंट होता है ना, वो क्या होता है कि लेंथ में बड़ा छोटा वेरी करता है। तो उस बेसिस पे कितने टाइप के stamen हो सकते हैं, कैसे होते हैं, वो हमें देखना है। तो यहाँ पे दो टाइप के हैं, डाइडेनमस और टेट्राडाइनमस। डाइडेनमस का मतलब क्या हो गया कि इन डाइडेनमस कंडीशन फ्लावर के अंदर फोर स्टेमेन्स प्रेजेंट होंगे। फोर स्टेमेन्स में से क्या होता है, दो लंबे होते हैं और दो छोटे होते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे रफ डायग्राम मैंने बनाया है, जिससे आपको इजीली समझ में आएगा। एग्जाम्पल हो गया इसका सेल्विया, जिसमें तुलसी का प्लांट भी आता है। तुलसी के फ्लावर अगर आपने देखे होंगे तो उसमें क्या होता है कि ये दो जो stamen है ना, ये लॉन्गर है और ये दो क्या है, शॉर्टर हैं। टोटल चार stamen होंगे, दो बड़े रहते हैं और दो छोटे रहते हैं। तो वैसे कंडीशन को कहा जाएगा डाई डाइडाइनमस। अब क्या करना है, और यहाँ पे सीक्वेंस क्या बना रहे हैं, टू प्लस टू का, यानी कि दो बड़े दो छोटे। दूसरा हम देखेंगे टेट्राडाइनमस। टेट्राडाइनमस में क्या होता है कि इस कंडीशन में जो फ्लावर है उनमें सिक्स स्टेमेन्स प्रेजेंट होंगे, जिसमें से कि जो चार हैं वो लंबे होंगे और अंदर होंगे, अंदर की तरफ होंगे, और जो बाकी दो बचे वो शॉर्टर होंगे यानी छोटे होंगे और आउटर यानी कि बाहर की तरफ होंगे। तो कैसा दिखता है, एग्जाम्पल मस्टर्ड हो गया इसका, और यहाँ पे एक रफ डायग्राम दिखा रही हूँ मैं। तो ये टोटल सिक्स हो गए यहाँ पे, दो ये चार क्या हो गए, लंबे वाले और अंदर की तरफ हैं, और ये दो क्या है, छोटे वाले और ये बाहर की तरफ हैं। तो फोर प्लस टू का सीक्वेंस यहाँ पे बन रहा है। याद रखना है कि टोटल छः stamen हैं, चार बड़े हैं और अंदर की तरफ हैं, और दो जो छोटे वाले हैं वो बाहर की तरफ हैं। तो ये इस कंडीशन को कहेंगे टेट्राडाइनमस। तो यहाँ पे जो androecium हमने स्टार्ट किया था वो होता है कंप्लीट। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे गाइनोशियम के बारे में। तो उम्मीद है आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा और नोट्स इजीली आपको समझ में आ गया होगा।